नमस्कार, जय जोहार, जय chhattisgarh. बलौदाबाजार हिंसा मामले को लेकर कार्रवाई तेज हो गई है। जिला प्रशासन से लेकर पुलिस प्रशासन और राज्य सरकार की एजेंसी अलग अलग स्तर पर काम कर रही है। आज एक वीडियो सामने आया है, उस वीडियो को आप देख रहे होंगे ट्रेलर पर। ट्रेलर के साथ साथ आपने थंबनेल में देखा होगा कि किस तरह से पोल पर सफेद झंडा लगाया जा रहा है, यानी कि सफेद ध्वज लगाया जा रहा है। इस मामले में बड़ी कार्रवाई की है पुलिस की ओर से। पुलिस ने उस आरोपी को गिरफ्तार किया है जिसने कलेक्ट्रेट के सामने स्थित पोल पर, जहां पर 26 जनवरी और 15 अगस्त पर राष्ट्रीय ध्वज लहराया जाता है, उस ध्वज पोल पर जो है सफेद ध्वज लगाया गया था उस दिन 10 जून को। 10 जून की घटना आपको मालूम होगी। 10 जून को सतनामी समाज के लोग प्रदर्शन कर रहे थे अपनी मांगों को लेकर। दरअसल अमर गुफा में जैतखाम था, पवित्र जैतखाम को काटा गया था। काटने के बाद इस मामले में तीन आरोपियों को गिरफ्तार किया गया था और पुलिस ने जिन आरोपियों को गिरफ्तार किया था, समाज उस उस कार्रवाई से असंतुष्ट था और इसीलिए 10 जून को बड़ा आंदोलन हुआ, बड़ा धरना प्रदर्शन हुआ। धरना प्रदर्शन शांतिपूर्ण चल रहा था, लेकिन कुछ लोग कुछ और रणनीति के साथ उस धरना प्रदर्शन में पहुंचे हुए थे, जो लोग दंगा फसाद करने की तैयारी में आए हुए थे और दंगा फसाद उन्होंने किया भी। आपको मालूम होगा कि 10 जून की उस घटना को कलेक्ट्रेट परिसर तक सभी प्रदर्शनकारी पहुंचे थे, आंदोलनकारी पहुंचे थे। जो लोग उग्र होकर, जो असामाजिक तत्व थे, वो उग्र होकर उस आंदोलन में शामिल हुए और कलेक्ट्रेट परिसर में आगजनी की घटना को अंजाम दिया, जहां पे एसपी दफ्तर का रिकॉर्ड रूम से लेके आदिम जाति कल्याण विभाग, महिला बाल विकास, आबकारी दफ्तर, सांख्यिकी विभाग, सभी दस्तावेज, सभी विभाग के दस्तावेज खाक हो गए थे। इस घटना के बाद आपको मालूम होगा पूरे देश में बवाल हुआ था और बवाल के बाद सरकार भी अलर्ट मोड पर थी। इस मामले में न्यायिक जांच के आदेश हो चुके हैं और उस मोड पर भी कार्रवाई जारी है। लेकिन बलौदाबाजार जिले की पुलिस भी इस विषय को लेकर काफी गंभीर है। लगातार सोशल मीडिया पर पोस्ट हुए फोटो, वीडियो खंगाले जा रहे हैं, उन आईडीज को खंगाले जा रहे हैं जिन आईडीज के थ्रू जो है 10 जून को लेकर आह्वान किया गया था। उन लोगों को जो है पूछा जा रहा है, उन लोगों को जांच की जा रही है जो लोग इस प्रदर्शन में शामिल हुए थे और दंगा फसाद करते हुए जो तोड़फोड़ करते दिख रहे हैं, जो लोग सामने आकर आगजनी की घटना को अंजाम देते हुए दिख रहे हैं, उन सब की गिरफ्तारी बारी बारी हो रही है। आज बलौदाबाजार पुलिस ने उस आरोपी को भी गिरफ्तार किया है जो पोल पर चढ़कर ध्वज लहरा रहा था, यानी कि ध्वज को लगा रहा था। पुलिस ने गिरफ्तार आरोपी के बारे में बताया कि इस आरोपी का नाम डिगेश्वर बांधे है, लवण क्षेत्र का रहने वाला था और आज इस मामले में गिरफ्तारी हुई है। 138 लोग अब तक इस पूरे विषय पर गिरफ्तार हो चुके हैं, यानी इस दंगा फसाद मामले में आरोपी बनाए जा चुके हैं और 400 से ज्यादा लोगों से पूछताछ की गई थी। पूछताछ के दौरान जिनका नाम सामने आया था, जो लोग प्रत्यक्ष रूप से उस केस में थे, उन्हें गिरफ्तार करके जेल भेजा गया है, जबकि बाकी लोगों को छोड़ दिया गया है। पुलिस का कहना है कि एक एसआईटी का गठन हुआ है। इस विषय पर जब हमने आईपीएस विजय अग्रवाल, जो बलौदाबाजार जिले के एसपी हैं, उनसे बातचीत की तो उनका कहना है आगे कार्रवाई लगातार तेज होगी और मामले को लेकर लगातार कार्रवाई जारी है। एक सौ अड़तीस लोगों की गिरफ्तारी हो चुकी है जिनसे पूछताछ की जा रही है और पूछताछ के साथ साथ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अभी भी नजर बनाई हुई है। जिला बलौदाबाजार की ओर से एक सोशल मीडिया देखने के लिए एक टीम का भी गठन किया गया जो लगातार इस विषय को मॉनिटरिंग कर रही है कि कोई दंगा फसाद करने की तैयारी तो नहीं है, कोई ऐसा पोस्ट तो नहीं डाल रहा है जिससे दंगा फसाद फिर से फैल जाए। हालांकि आपसे भी अनुरोध है कि आप ऐसा कोई कंटेंट पोस्ट ना करें जिसकी वजह से बवाल हो, उत्पात हो या फिर किसी प्रकार का दंगा फसाद हो।